एक ऐसी खबर की जिसका इम्पैक्ट आज के आज अगले आधे घंटे में दिखने लगेगा। MSCI, MSCI में कई सारे स्टॉक्स जो वेटेज बदला है, कुछ इंक्लूजन भी हुआ है। अगस्त में जो रिव्यू हुआ था ये आज थर्टीएथ अगस्त ऑनवर्ड्स दरअसल आफ्टरनून में लागू होने वाला था। अब इसका कितना किस स्टॉक पे असर पड़ेगा, किस तरह का इनफ्लो आता हुआ दिखाई देगा, कहां पर वेटेज बढ़ा है घटा है, इस सब की अपडेट आपके सामने आ रही है। विवेक हमारे साथ जुड़ गए हैं। विवेक बताइए।
वेल, आज एक बहुत ही बड़ा और एक बहुत ही महत्वपूर्ण इम्पैक्ट होगा क्योंकि MSCI index review जो पहले अनाउंस कर चुका है वो आज ट्रेडिंग सेशन में लास्ट एक घंटे में होगा फ्लोज इंडियन मार्केट के अंदर। इंडिया को इसके कारण ऑलमोस्ट पाँच बिलियन डॉलर के ऊपर इनफ्लोज आएंगे। अगर आप देखेंगे पाँच बिलियन डॉलर्स तो करीबन चालीस हज़ार करोड़ के ऊपर आज के दिन में इंडियन इक्विटीज़ में आएंगे। ये पूरा इंडियन मार्केट है। ये जो MSCI का इवेंट है ये एक net inflow high impact event है इंडियन इक्विटी मार्केट के लिए। इसमें क्या हो रहा है, देखो चेंजेस इफेक्टिव होंगे फ्रॉम मंडे। आज के दिन सब इंक्लूजन्स जो भी MSCI ने अनाउंस किया वो सब होंगे। MSCI स्टैंडर्ड इंडेक्स जो है, जो सबसे मेन इंडेक्स है जो हम ट्रैक करते हैं, इसमें सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट दिखाई देता है। ये इंडेक्स में MSCI ने पहले कहा था कि सात एडिशन होंगे और एक डिलीशन होगा। MSCI स्मॉल कैप इंडेक्स में सत्ताईस एडिशन होंगे और छह डिलीशन होंगे। अब सबसे पहले हम देखते हैं इंडिया का वेटेज कितना हो गया है MSCI emerging market index में। मई 2024 में इंडिया का वेटेज था 19.2%। अभी ये जुलाई 2024 के एंड में इंडिया का वेटेज हो गया है बढ़कर ऑलमोस्ट 20%, टू बी प्रिसाइज 19.8% है इंडिया का weightage in MSCI emerging market index. इसके कारण इंडिया को ज़्यादा वेटेज मिल रहा है, ज़्यादा इन्फ्लोज मिल रहा है। और ये इसका कारण ये है कि इंडिया जो है उसने बहुत आउट परफॉर्म किया है दूसरे मार्केट्स को, like China, Korea, Taiwan. India ने सिग्निफिकेंटली आउट परफॉर्म किया, उन सबसे आगे निकल रहा है पिछले कई महीनों में इंडियन मार्केट्स। अभी हम आएंगे स्टॉक्स के तरफ, जो स्टॉक्स जा रहे हैं inside the MSCI standard index. सबसे पहले Zydus Life, Prestige Estates, Dixon Tech, OFSS, Oil India, Vodafone Idea, RVNL। एक स्टॉक बाहर निकलेगा वो है बंधन बैंक। उसके अलावा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मूव है आज HDFC बैंक में। HDFC बैंक और HDFC का मर्जर होने के बाद MSCI ने कहा था कि इसका जो मर्ज्ड एंटिटी है, जो अभी इकलौता एंटिटी जो ट्रेड हो रहा है, उसका वेटेज बढ़ जाएगा। ये जो बढ़ाव आएगा वो दो ट्रांच में होगा। आज होगा एक tranche, almost one and half billion dollars का इन्फ्लोज आएगा HDFC बैंक में, और नवंबर सीरीज में जब नवंबर में फिर से MSCI का बैठक होगा तब और एक ट्रांच आएगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है HDFC बैंक के लिए एंड ऑल्सो अडानी स्टॉक्स के लिए इंपॉर्टेंट है। MSCI ने कहा कि अभी तक जो उनने उन्हें रुका के रखा था, जो भी डिसीजन मेकिंग है ऑन अडानी स्टॉक्स, वो एम्बार्गो अपलिफ्ट हो चुका है।
अगले जो क्वार्टर है उसके बाद वापस MSCI अडानी स्टॉक्स को as equal as other stocks treat करेंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट मूवमेंट है। और एक चीज़ याद रखना जरूरी है, ये जो स्टॉक्स इंक्लूजन एक्सक्लूजन है ये लोगों को पहले से पता है, active fund managers already trade कर चुके हैं, तो don't get stuck on the wrong foot ये पर्टिकुलर इवेंट के कारण। बट आज ऑलमोस्ट फाइव बिलियन डॉलर्स, करीबन चालीस हज़ार करोड़ का इनफ्लो है बिकॉज ऑफ MSCI।
40,000 करोड़ का इनफ्लो, तो जब आप सोमवार को एफआईआई फिगर्स देखेंगे चौंकिएगा नहीं, क्योंकि इस खबर का इम्पैक्ट देखने को मिलेगा। आ, लेकिन अनुज, घूम फिर कर बात फिर एचडीएफसी पर ही आ जाती है, क्योंकि एचडीएफसी में आधा अब आएगा और नवंबर में दोबारा रिव्यू करेंगे। आ, उम्मीद रखनी चाहिए वहां पर और फ्लो आएगा।
नहीं, उम्मीद तो रखनी चाहिए हर्षदा कि नवंबर में और फ्लो आएगा, आ, लेकिन जैसा विवेक भी कह रहे थे कि बहुत आ, समय से मार्केट को पता था कि ये सब हो रहा है, और देखिए आज भी सुबह कहाँ खुले हम और कहाँ नीचे आ गए।
हम्म।
अब हो सकता है क्लास का थ्री पी एम वो बाकी हो उसकी वजह से, लेकिन क्योंकि जो विवेक ने बातें कही उससे मैं एक चीज़ बताऊँ, इस समय अगर आपको कोई एक स्टॉक डार्क हॉर्स की तरह अगर देखना है तो वो होगा बंधन।